तो गाइस इस तरह के वीडियो आज काल Instagram पर बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल दा है तो आज इसी वीडियो के एडिट करते हैं बहुत ही असान तरीका है बस आप लोग वीडियो के अंतक बने रहना और वीडियो को बीना स्किप के और बीना मिस के वीडियो को पूरा इसलिए हम लोग सिंगापुर के वीडियो से ही कनेक्ट करते हैं तो सिंगापुर के कोई भी वीडियो से आप कनेक्ट कर सकते हैं तो यहां पर यही अच्छा चल दा है तो आपको हम कनेक्ट कर लेते हैं इसको हटाते हैं चलते हैं कैपकट में यहां पर आपको सबसे पहले यहां जो ट्रेंपलेट का जो अप्सन दिख रहा है यह तो इसके उपर किलिक करते हैं और यहां पर सर्च करना है healing talent तो मेरा सर्च किया हुए तो हम यहां पर healing talent सर्च कर दें थोड़ा देर लोडिंग लेगा और ट्रेंपलेट खुद आ जाएगा तो यहां पर देख सेकते हैं यहां पर यह वाला ट्रेंपलेट जो है आ गया है तो इसी को हम लेंगे और यहां पर यूज़ ट्रेंपलेट को आप लोग सेलेक्ट कर लिजेगा और यहां से आप लोग फोटो या वीडियो जो भी है उसको तो हम यहां से यह वाला फोटो ले ले लेते हैं और पीवी उपर क्लिक कर देते हैं तो यहां पर सबस्पेली स्क्वाब आज कम कर देते हैं और देख सकते हैं तो यहां से एक्सपोर्ट कर लेना है आप लोग को और विजाओट वाटर मार्क वाला एक्सपोर्ट कर लिजेगा एक्सपोर्ट होने के बाद आप लोग फिर से इसको कैपकट में एड करके और अपना जो मन पसंदिदा जो स्वांगों का आपको वो ट्रेनिंग वाला आप लोग लगा लिजेगा तो हम करके आप इस देख लाते हैं आपको तो यह हो गया है तो हम इसको बैक करते हैं और यही बाला है देख लिजे गाइस तो यहां से डेक होते हैं और यहां पर आ जाते हैं तो न्यू प्रजेक्ट पर जाते हैं और अब ही जो वीडियो को हमने एक्सपोर्ट किया है उसको ही आपको ले लेना है तो यहां पर एड कर लेते हैं और एड करने के बाद आपको क करना सेल करना व्यवाइं ने हम्ण कम करते ही हैं और आपना और आपके पास पास कोई आप यह से और डिरेक्ट लगा सकते हैं या यहां से इसको लगा दे नहिंस और इसमें से audio extract कर लेते हैं तो यहाँ पर स्क्रोल कर येगा तो extract audio का एक option आएगा तो यहाँ पर आ गया है यही वाला है गाइस इसको पर क्लिक कर येगा और यहाँ पर ये audio में extend हो जाएगा और इसके लिए आपको करना कुछ नहीं है बैक आएगा और ये वाला वीडियो को यहाँ से delete कर दिजेगा अपना वीडियो बनके ready हो चुका है गाइस तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो के लिए like का बटन जरूर से दबा देना यार और यहाँ से आप लोग इस arrow पर जाकर और अपना वीडियो को export कर लिजेगा